हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR Study Inter में। दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो में हम क्लास 12th यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के लिए हिंदी 100 मार्क के महत्वपूर्ण objective question का चैप्टर वाइज तैयारी हम आप लोगों को करवाने वाले हैं। और अगर आप इस वीडियो के सभी क्वेश्चन का तैयारी कर लेते हैं तो मैं आपको 100% गारंटी दे सकता हूं कि हिंदी 100 मार्क का एक भी objective question आपको आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं छूटेगा। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो सीरीज में हम केवल वैसे क्वेश्चन को ही सेलेक्ट किए हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग जो शुरुआत करेंगे चैप्टर नंबर 1 से। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चैप्टर नंबर 1 का जो नाम है आप लोग जानते होंगे कि क्या नाम है, बातचीत, और इसके जो लेखक है वो कौन है, बालकृष्ण भट्ट हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपके फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं। बालकृष्ण भट्ट जो है वो किस काल के रचनाकार हैं, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे आधुनिक काल के। बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं, आधुनिक काल, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके 2 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है। बातचीत जो है वो क्या है, एकांकी है या फिर कहानी है या फिर यात्रा संस्मरण है या फिर ललित निबंध है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका डी होगा, क्योंकि आपको बता दें कि 2 का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि बातचीत जो चैप्टर है वो क्या है, ललित निबंध है। नेक्स्ट देखेंगे आपके 3 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो ये वेरी सिंपल क्वेश्चन है। 3 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए ऑप्शन सही होगा, यानी कि बालकृष्ण भट्ट। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पहले से पता हो तो उसका आंसर आप लोग कमेंट में लिखते चलिएगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और आपको पता चलेगा कि कितना क्वेश्चन हम पहले से जानते थे। देखेंगे 4 नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था। बालकृष्ण भट्ट जी का जो जन्म है वो कब हुआ था, तो 4 का बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा। याद रखेंगे 23 जून 1844 ईस्वी में बालकृष्ण भट्ट जी का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। और आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो, इस वीडियो सीरीज का फर्स्ट वीडियो है और इस तरह का बहुत सारा वीडियो जो है आप लोगों को मिलने वाला है, जिसमें आपको हिंदी के सभी चैप्टर का चैप्टर वाइज तैयारी करवाया जाएगा। तो अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए देखते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ था। बालकृष्ण भट्ट का जो निधन है वो कब हुआ था? तो पाँच का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे 20 जुलाई 1914 ईस्वी को इनका जो है निधन हो गया था। तो यहाँ पर आप जो है सी ऑप्शन याद रखेंगे 20 जुलाई 1914 ईस्वी। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके सिक्स नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था, मतलब वो कहाँ के रहने वाले थे। ठीक है, तो छः का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, याद रखेंगे इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के ये रहने वाले थे। कौन? तो बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है सात नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी कुल कितने निबंध लिखे थे। मोटा मोटी कहने का मतलब है लगभग, लगभग कुल कितने निबंध लिखे थे। तो सात का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे लगभग वो मोटा मोटी एक हज़ार निबंध लिखे थे। आप समझ सकते हैं जो व्यक्ति एक हज़ार निबंध लिख सकते हैं वो कितने जो है क्रिएटिव होंगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन है कि बालकृष्ण के प्रसहन का नाम बताएं। बालकृष्ण के प्रसहन का नाम आपको क्या करना है, बताना है। तो आठ का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे ये तीनों, क्योंकि आपको बता दें कि यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है जैसा काम वैसा परिणाम, ये भी उनका प्रसहन है। इसके बाद नई रोशनी का विष, इसके बाद जो है आचार विडंबना, ये सभी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके नौ नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था। कौन सा उपन्यास जो है बालकृष्ण भट्ट जी के द्वारा नहीं लिखा गया है। तो नौ का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे अजात शत्रु। अजात शत्रु यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है दस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। दस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि खाली जगह जगह को भरे अनेक प्रकार की, यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर आपको निर्देश दिया गया है कि खाली जगह को क्या करें, भरे। और आगे एक सेंटेंस है, बताया जा रहा है कि अनेक प्रकार की शक्तियाँ जो वरदान की भांति ईश्वर के ईश्वर ने मनुष्य को दी हैं। आप सभी जानते हैं कि बहुत सारा शक्ति जो है ईश्वर के द्वारा वरदान के रूप में जो है मनुष्य को क्या किया गया है, दी गई है। उसमें डॉट डॉट भी एक है, उसमें एक और कौन सा चीज़ है। तो आपके चैप्टर के अनुसार यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे वाक शक्ति। वाक शक्ति यहाँ पर आपका इस खाली स्थान में क्या होगा, आएगा। ये जो आपका खाली स्थान है ये वाला, इस खाली स्थान में क्या आएगा, वाक्य शक्ति। मतलब वाक्य शक्ति भी एक वरदान है। और वाक्य शक्ति का मतलब क्या होता है, वाक्य शक्ति का मतलब होता है बोलने की क्षमता। सही बात है, ईश्वर ने हमें इतना चीज़ दिया है और उसमें बोलने की क्षमता भी जो है एक जो है मनुष्य के लिए ईश्वर का एक वरदान ही है। तो इस चैप्टर के आधार पर वाक शक्ति यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। और इस चैप्टर का नाम ही है बातचीत। और बातचीत चैप्टर में यह बताया गया कि भाई बोलने का जो शक्ति है, जो हम बोल पा रहे हैं, इसका कितना महत्व है और इसके बिना क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है, सारा जो है विशेषता इस चैप्टर में आपको बताया गया है। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट जो है आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को। ग्यारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि एडिसन का मत क्या है। एडिसन जो व्यक्ति थे उनका कहना क्या था, उनका मत क्या था, उनका सोच क्या था। तो ग्यारह का बी ऑप्शन आपका सही होगा। याद रखेंगे असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है, ये आप उनका क्या था, कहना था कि इनका, तो एडिसन का। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन को। बारह नंबर क्वेश्चन है कि बातचीत शीर्षक निबंध किस विधा की रचना है। बातचीत शीर्षक जो निबंध है वो किस विधा की रचना है। तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे। दूसरा चैप्टर है जिसका नाम है उसने कहा था और इसके लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ये फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि उसने कहा था कहानी के नायक हैं, मतलब इस कहानी के हीरो कौन है, नायक मीन्स होता है हीरो। तो यहाँ पर एक का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे लहना सिंह। इस कहानी के नायक कौन है, तो लहना सिंह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, यह जो कहानी है वो किस प्रकार की है। तो दो का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद याद रखेंगे कि कर्म प्रधान कहानी है। ये किस प्रकार का कहानी है, कर्म प्रधान। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण है, मतलब किस शहर का चर्चा किया गया है, किस शहर का चित्रण इस कहानी में देखने को मिलता है। तो तीन का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे अमृतसर का। किसका, अमृतसर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता हो तो उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट में मेरे साथ साथ लिखते चलिएगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और आपको पता चलेगा कि आखिर आप लोगों को कितने क्वेश्चन का आंसर पहले से पता था। देखेंगे हम लोग चार नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जर्मन पलटन को किसने मार गिराया, जर्मन पलटन को किसने मार गिराया। तो चार का यहाँ पर आपका जो बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे लहना सिंह यहाँ पर बिल्कुल ही आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि उसने कहा था किस वर्ष की रचना है। ये जो उसने कहा था ये आपका कहानी है, ये किस वर्ष जो है लिखा गया, किस वर्ष की रचना है। तो पाँच का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे 1915 ईस्वी में यह कहानी क्या किया गया था, लिखा गया था। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके छः नंबर क्वेश्चन को। आपको बता दें कि यह bihar board के लिए, किसके लिए है, bihar board के लिए। तो जो बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं उसको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, किस बोर्ड के लिए या bihar board के लिए। अगर आप लोग सिलेबस वाला वीडियो देखेंगे तो आप लोग को पता होगा। देखते हैं हम लोग छः नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कब हुआ था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कब हुआ था?
तो छः का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे सात जुलाई अठारह सौ तिरासी ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही जो है आंसर हो जाएगा। चलिए देखेंगे हम लोग जो है अगले आ, सात नंबर क्वेश्चन को। सात नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी का निधन कब हुआ था? इनका निधन मतलब इनका मौत कब हो गया था? तो सात का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे बारह सितंबर 1922 ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आठ नंबर क्वेश्चन को, आठ नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो ये आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका सी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे जयपुर राजस्थान। जयपुर राजस्थान में इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग नौ नंबर क्वेश्चन को। नौ नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी का मूल निवास स्थान कहाँ था? मतलब ये मूल निवासी कहाँ के थे? तो नौ का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे गुलेर कांगड़ा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश मध्य प्रदेश के ये क्या थे, रहने वाले थे। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके दस नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है गुलेरी जी की प्रमुख कहानियों का नाम बताएं। गुलेरी जी के प्रमुख कहानी का नाम आपको क्या करना है, बताना है। तो दस का डी ऑप्शन आप याद रखेंगे उपयुक्त तीनों, यानी कि आपको याद रखना है कि सुखमय जीवन, उसने कहा था और बुद्ध का कांटा, ये तीनों के तीनों कहानी जो है किनका है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा लिखा गया है। तो तीनों कहानी का हमने नाम ले लिया है ताकि आप तीन कहानी उनका क्या कर सके, याद रख सके। ठीक है, हम चाहते तो एक भी ऑप्शन डाल सकते थे, एक ही, जैसे मान लीजिए कि उसने कहा था तो काम चल जाता है, लेकिन तीन हम डाल दिए ताकि तीन उनके द्वारा लिखा गया तीन कहानी का नाम आप सुन सके, याद रख सके। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन को। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि गुलेरी जी के प्रमुख निबंधों के नाम बताएं, उनके द्वारा लिखे गए प्रमुख निबंध कौन-कौन से हैं। तो ग्यारह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे उपयुक्त सभी। दैट मीन्स यहाँ पर ए ऑप्शन में जो दिया गया है कछुआ धर्म, इसके बाद डिंगल, संस्कृत की पिटारा ये, और बी ऑप्शन में दिया गया है मारेसी मोही कुठाव, मारेसी मोही कुठाव और पुरानी हिंदी, पुरानी हिंदी ये भी इनका ही है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि देवाना प्रिय, ये सभी जो है इनके द्वारा ही लिखा गया है। तो यहाँ पर उपयुक्त सभी बिल्कुल ही आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन को। बारह नंबर क्वेश्चन है कि उसने कहा था कहानी की क्या विशेषता है, उसने कहा था कहानी की क्या विशेषता है। तो बारह का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे उपयुक्त तीनों विशेषता है इनका। जैसे फर्स्ट विशेषता क्या है, दिव्य प्रेम कहानी है ये पहली बात। दूसरी युद्ध कहानी है क्योंकि इसमें युद्ध का भी चित्रण आपने देखा होगा। तीसरा विशेषता क्या है, प्रेम पर बलिदान की कहानी भी है, क्योंकि जो लहना सिंह है वो इस तरह का ही कुछ कार्य इसमें करते हैं। तो यहाँ पर उपयुक्त तीनों यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग तेरह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि किस पाठ में यह आ, किस पाठ में यह उक्ति आई है। ये जो उक्ति आई है, जैसे आप देख सकते हैं कि आ, उक्ति आई है, उक्ति क्या है, मतलब यह लाइन किस पाठ में आया है, मतलब किस पाठ से यह लाइन लिया गया है। लाइन क्या है, मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है। मतलब मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति जो है बहुत साफ हो जाती है। यह जो लाइन है, यह जो सेंटेंस है, वाक्य है, यह किस पाठ से लिया गया है। तो तेरह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे उसने कहा था, उसने कहा था, इस कहानी से यह लाइन लिया गया है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आपके चौदह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि गुलेरी जी ने किस पत्रिकाओं का संपादन किया। गुलेरी जी के द्वारा संपादन किया हुआ पत्रिका निम्नलिखित में से कौन सा है। तो चौदह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे। आप देख सकते हैं कि समालोचक काशी नगरी प्रचारणी पत्रिका यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग पंद्रह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि किन विषयों पर गुलेरी जी ने लेखन किया, किन किन विषयों पर उन उसने लेखन कर चुका है। तो यहाँ पर पंद्रह का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, उपयुक्त तीनों। That means यहाँ पर आप देख सकते हैं, या फिर आपका क्या हो, फर्स्ट में उन्होंने देखिए उपयुक्त तीनों मतलब तीनों विषयों पर उन्होंने लिखा है। फर्स्ट विषय क्या है, प्राच्य विद्या इतिहास। दूसरा क्या है, पुरातन पुरातत्व या फिर भाषाई भाषा विज्ञान, इस पर भी उन्होंने रचना किया है। इसके बाद आप देख सकते हैं सम समसामयिकी विषय, इस सब पर भी उन्होंने क्या किया है, रचना किया है। तो उपयुक्त तीनों यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके सोलह नंबर क्वेश्चन को। सोलह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि कुरमाई का क्या अर्थ होता है, कुरमाई जो शब्द है इसका क्या अर्थ होता है। तो सोलह का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। That means याद रखेंगे कुरमाई का अर्थ होता है विवाह। कुरमाई का अर्थ क्या होता है, विवाह होता है। तो इस तरह से आपका सेकेंड चैप्टर भी कंप्लीट होता है। इस चैप्टर से आप लोग इतना क्वेश्चन जरूर जो है तैयार रखेंगे। आपका जो तीसरा चैप्टर है जिसका नाम है संपूर्ण क्रांति और उसके लेखक है जयप्रकाश नारायण। काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है और यहाँ से तो आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन सबका डिस्कशन करेंगे, लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखेंगे फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि निम्नांकित उदाहरण किस पाठ से लिया गया है और यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट दिया गया, उसको पढ़िए। बोला जा रहा है कि अपना देश पिछड़ा हुआ है, बावजूद इसके कि हम लोकतंत्र की स्थापना की है।
तो ये जो पंक्ति है वो किस पार्ट से लिया गया है, सिंपली यह आपको बताना है। तो एक का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखिएगा कि ये जो सेंटेंस है, ये जो वाक्य है, वो संपूर्ण क्रांति पाठ से लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि संपूर्ण क्रांति के रचनाकार हैं। ये जो संपूर्ण क्रांति आपका चैप्टर है, इसके रचनाकार का नाम आपको बताना है। तो दो का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे जयप्रकाश नारायण यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग तीन नंबर क्वेश्चन को। तीन नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया? जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल जो है कहा गया? तो तीन का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखिएगा अमेरिका का। किसका? अमेरिका यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके चार नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम उनका जो है आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका चार का जो डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे बाउल। जयप्रकाश नारायण जी का बचपन का नाम क्या था? तो बाउल यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, या नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे आप LGR Study app, तो वहाँ भी सबसे ऊपर में आ जाएगा, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जिस पर आपको सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण subjective question, objective question, quick revision notes, class notes और मॉडल पेपर का पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप लोग जो है जा करके डाउनलोड कर सकते हैं और इसका पीडीएफ भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। चलिए देखते हैं हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है, जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? जयप्रकाश नारायण जी का जन्म जो है कब हुआ था? तो पाँच का ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे ग्यारह अक्टूबर 1902 ईस्वी में उनका जो है जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग छः नंबर क्वेश्चन को। छः नंबर क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण का निधन कब हुआ था? इनका निधन जो है कब हो गया, इनका देहांत कब हो गया? तो छः का बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को जो है इनका क्या हुआ गया था और निधन हो गया था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके सात नंबर क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे। पूछा जा रहा है जयप्रकाश नारायण का जन्म स्थान कहाँ है? इनका जन्म स्थान कहाँ है, मतलब इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो सात का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सिताब दियारा। सिताब दियारा ये एक गांव है जो उत्तर प्रदेश के बलिया जिला और बिहार के सारण जिला में फैला हुआ है। कौन सा गांव? सिताब दियारा जो गांव है वो उत्तर प्रदेश के बलिया जिला और बिहार के सारण जिला में फैला हुआ है। तो उन वहाँ पर उनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण को लोग क्या कहते आ, कहने लगे? जयप्रकाश नारायण को लोग क्या कहने लगे?
तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, क्योंकि जयप्रकाश नारायण को लोग जो है लास्ट में चल करके उनके उत्साह को और उनके कर्मों को देख करके लोकनायक के नाम से उन्हें जाना गया, लोग उन्हें लोकनायक कहने लगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जननायक भी है, तो जननायक किसे कहा जाता है यह भी आप याद रख लीजिए, तो काफ़ी अच्छी बातें हैं। जननायक हम लोग कर्पूरी ठाकुर को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? कर्पूरी ठाकुर को बोलते हैं, जिनका जन्म समस्तीपुर जिला के बिहार राज्य में हुआ था, बिहार राज्य के समस्तीपुर जिला में हुआ था। तो जननायक कौन है? कर्पूरी ठाकुर। लोकनायक कौन है? जयप्रकाश नारायण। इस तरह से आप लोग जो है याद रखेंगे। चलिए देखते हैं हम लोग जो है यहाँ पर आपके नौ नंबर क्वेश्चन को। नौ नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के छात्र आंदोलन का जेपी ने कब नेतृत्व किया? मतलब जेपी मतलब जयप्रकाश नारायण जी ने कब जो है नेतृत्व किया था। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा नौ नंबर क्वेश्चन का वो आपका बी होगा, याद रखिएगा उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। कब? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन, काफ़ी महत्वपूर्ण है और ध्यान से आप देखने की कोशिश करेंगे। पूछा जा रहा है कि रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी पुस्तक किसने लिखी? ये जो पुस्तक है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी, इस पुस्तक के लेखक का नाम आपको बताना है। तो दस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे जयप्रकाश नारायण यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को। ग्यारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि जयप्रकाश नारायण को कौन सा पुरस्कार मिला था, उनको कौन सा पुरस्कार जो है दिया गया था। तो ग्यारह का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे मैग्सेसे सम्मान एवं भारत रत्न से भी उन्हें सम्मानित किया जा चुका है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके बारह नंबर क्वेश्चन को। बारह नंबर क्वेश्चन है कि संपूर्ण क्रांति पाठ, संपूर्ण क्रांति वाला पाठ जो है ये एक भाषण है, आपको पता होना चाहिए। और इसको भाषण के रूप में गांधी मैदान में जयप्रकाश नारायण ने कब दिया था? मतलब ये जो भाषण है संपूर्ण क्रांति से रिलेटेड ये जो चैप्टर है आपका, यह एक भाषण है और यह भाषण जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा जो है कब दिया गया था। जैसे आप लोग इंग्लिश पढ़े होंगे तो इंग्लिश पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि जैसे Bharat is my home, I have I have a dream, ये सभी के सभी भाषण है। भारत इज़ माई होम तो आपका जाकिर हुसैन जी के द्वारा दिया गया है, तो वो भाषण कब दिया गया था? तो आपको पता होगा कि जब उन्होंने राष्ट्रपति का शपथ लिया था तो वो दिए थे। फिर आपका एक I have a dream Martin Luther ji के द्वारा दिया गया भाषण है अमेरिका के अंदर, तो वो जैसे भाषण है उसी तरह से आपका संपूर्ण क्रांति भी क्या है, एक भाषण है और यह भाषण गांधी मैदान में दिया गया था कि इनके द्वारा, जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा। तो कब दिया गया ये आपको बताना है। तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा, डैट मीन्स याद रखिएगा पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को यह भाषण जो है दिया गया था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके तेरह नंबर क्वेश्चन को। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है पूछा जा रहा है कि किस पाठ में आया है। ये जो दो लाइन यहाँ पर आपको दिया गया, दो सेंटेंस, यह किस पाठ में आया है। सेंटेंस को पढ़ते हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। अगर कोई डी डेमोक्रेसी का दुश्मन है, डेमोक्रेसी मतलब लोकतंत्र जिसको आप कहते हैं, उसका दुश्मन है, तो वे लोग दुश्मन हैं जो जनता के शांतिमय कार्यक्रम में क्या करते हैं, बाधा डालते हैं, उनकी गिरफ्तारियां करते हैं, उन पर लाठी चलाते हैं या फिर गोलियां चलाते हैं। वो लोग क्या हैं, जिम्मेवार है, दुश्मन है किस चीज़ का, तो डेमोक्रेसी का, दैट मीन्स लोकतंत्र का। तो ये जो लाइन है ये किस पार्ट से, ये दोनों लाइन क्या किया गया, दोनों सेंटेंस किस पार्ट से लिया गया है। तो तेरह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। ये सेंटेंस आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो संपूर्ण क्रांति जब पाठ आप पढ़ाई किए होंगे तो इसमें ये दोनों सेंटेंस आपको मिला होगा। ठीक है, देखते हैं, आगे बढ़ते हैं और चौदह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पूछा जा रहा है कि विद्यार्थी और राजनीति निबंध किसका लिखा हुआ है। आप लोगों को हिंदी में भी निबंध लिखने के लिए बोलता है आ, छात्र और राजनीति। आप लोग कितना बार ये टॉपिक देख भी चुके होंगे, क्या चीज़, तो छात्र और राजनीति। ठीक है, तो छात्र और राजनीति जो इतना फेमस टॉपिक है निबंध के लिए, यह निबंध जो है किसका लिखा हुआ है यह आपको बताना है। तो चौदह का डी ऑप्शन आपका सही होगा। याद रखेंगे जयप्रकाश नारायण जी का, आ, उनके द्वारा ही क्या किया गया है, छात्र और राजनीति जो आपका निबंध है वो लिखा गया है। चौथा चैप्टर है जिसका नाम है अर्धनारीश्वर और जिसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। फर्स्ट क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि किस रचनाकार की पंक्तियां हैं। नीचे जो ये पंक्तियां दिया गया है यह किस रचनाकार की है। पंक्ति क्या है पढ़ने की कोशिश करेंगे। पंक्ति है नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही का माला है। यह जो सभी सेंटेंस है, ये वाक्य जो है किसके किस रचनाकार का है। तो यहाँ पर एक का जो आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा ये जो पंक्तियाँ हैं वो लिखा गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है, निम्नलिखित में से किस रचना को ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिल चुका है। तो दो का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे उर्वशी, और उर्वशी जो है वो रामधारी सिंह दिनकर जी का ही रचना है, यह भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है यहाँ आपके तीन नंबर क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति है, मतलब युद्ध और शांति से संबंधित जो लिखा गया काव्य कृति है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। तो तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखेंगे कुरुक्षेत्र।
और कुरुक्षेत्र शब्द आप जैसे ही समझते हैं तो आप सभी समझ सकते हैं कि ये जो क्षेत्र है वो युद्ध से संबंधित ही है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे कुरुक्षेत्र जो है युद्ध और शांति से संबंधित जो है रचना है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है चार नंबर क्वेश्चन को। चार नंबर क्वेश्चन है कि अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है, मतलब अर्धनारीश्वर जो पाठ है वो पाठ की कौन सी विधा है। तो चार का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे यह एक क्या है, निबंध है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। यहाँ पर आपको अर्धनारीश्वर जो निबंध है इसके निबंधकार कौन है, तो पाँच का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे रामधारी सिंह दिनकर अर्धनारीश्वर के निबंधकार हैं। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे छः नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन बोला जा रहा है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था। तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे तेईस सितंबर 1908 ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही छः का बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सात नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, पूछा जा रहा है रामधारी सिंह दिनकर का निधन कब हुआ था। रामधारी सिंह दिनकर जी का जो निधन है वो कब हो गया, तो सात का सी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे 24 अप्रैल 1974 ईस्वी को इनका जो है निधन हो गया था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, रामधारी सिंह दिनकर अपने बिहार से हैं, तो बिहार से हैं तो ये ऐसे भी आप लोगों के लिए काफ़ी फेमस हो जाते हैं, तो इनके बारे में आपको बहुत सारा चीज़ पता होना चाहिए। जैसे आपको सबसे पहले बता दें कि रामधारी सिंह दिनकर जी जो है उनका गांव जो है सिम, उनका जो जन्म है सिमरिया गांव बेगूसराय जिला और बिहार राज्य में हुआ था। और उनके पिता का नाम था रवि सिंह। क्या नाम था? रवि सिंह था। और इनके नाम में आप क्लियरली देख सकते हैं कि दिनकर लगा हुआ है, दिनकर इनका टाइटल है, ठीक है। तो दिनकर जो लगा हुआ है ये दिनकर क्यों लगा हुआ है, तो आपको बता दें उनके पिताजी का नाम था रवि सिंह और रवि जो शब्द हैं वो सूर्य का पर्यायवाची है और सूर्य का पर्यायवाची दिनकर भी है। तो एक तरह से समझिए कि ये अपने पिताजी का नाम क्या किए हुए हैं, लास्ट में लगाए हुए, क्योंकि रवि का ही पर्यायवाची शब्द होता है कौन चीज़, दिनकर। और ये हिंदी के क्या थे, महान कवि थे। और दूसरे बात अगर देखा जाए तो ये आपको बता दें कि लंगट सिंह कॉलेज में हिंदी के विभागाध्यक्ष भी थे। और लास्ट में जाकर के इन्होंने भारत सरकार का जो है ये भारत सरकार के हिंदी सलाहकार के पद पर भी सुशोभित हुए। तो इनके बारे में आपको जानना जरूरी है क्योंकि आपके एग्जाम में एक टॉपिक ऐसा भी आ जाता है जिसमें आपको बताना रहता है कि भाई क्या करो, आपने आ, अपने फेवरेट कवि के बारे में लिखना होता है, तो आप जो है दिनकर जी के बारे में लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है नौ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर को कि दिनकर को किस गद्य पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? साहित्य अकादमी पुरस्कार किस गद्य पुस्तक के लिए इन्हें दिया गया था? तो नौ का जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखेंगे संस्कृति के चार अध्याय। यह जो पुस्तक था इस पुस्तक के कारण इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर को कौन सा पुरस्कार मिला था? तो दस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे पद्म भूषण यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे और आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा L G R study app, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर की कविता का कौन सा गुण नहीं था? दिनकर जी की कविता का कौन सा गुण जो है नहीं है? तो ग्यारह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे मसृणता, मसृणता जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर किस युग के कवि थे? तो बारह का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे छायावादोत्तर युग के ये क्या थे, कवि थे। कौन? तो दिनकर जी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके तेरह नंबर क्वेश्चन को। तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि कामनी तो आ, अपने साथ, क्या बोला गया, कामनी तो अपने साथ डॉट डॉट की शांति लाई है। कामनी तो अपने साथ डॉट डॉट की शांति ला, लाती है। तो यहाँ पर डॉट डॉट में यानी कि खाली जगह में आपको भरना है, तो क्या सही यहाँ पर आपका आंसर होगा? तो तेरह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे यामिनी, मतलब कामनी तो अपने साथ यामिनी की शांति लाती हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जिस पुरुष में नारीत्व नहीं है डॉट डॉट है, वह पुरुष कैसा है? तो चौदह का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे अपूर्ण है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि अर्धनारीश्वर का क्या अर्थ है? अर्धनारीश्वर का क्या अर्थ है यह आपको बताना है। ए ऑप्शन आपको दिया गया है आधी नारी, बी ऑप्शन दिया गया है पूरी नारी, सी ऑप्शन दिया गया आधा पुरुष, और जो डी ऑप्शन है वो है अर्धनारीश्वर शंकर और पार्वती का जो है कल्पित रूप हैं जिसका आधा अंग पुरुष का और आधा अंग नारी का है, नारी का होता है। तो यहाँ पर सही आंसर कौन सा है? तो पंद्रह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। याद रखिएगा कि अर्धनारीश्वर जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है अर्धनारीश्वर जो है शंकर और पार्वती का कल्पित रूप है जिसका आधा अंग जो है पुरुष का और आधा अंग नारी का होता है। पाँच नंबर जो चैप्टर है जिसका नाम है रोज, और इस चैप्टर के लेखक है अज्ञेय। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि रोज कहानी के कहानीकार हैं, रोज कहानी के कहानीकार कौन है? तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे अज्ञेय। तो इनके जो लेखक हैं वो कौन है? अज्ञेय हैं, या आप जो है याद रखेंगे। आपको एग्जाम में जो है यह पूछा जा सकता है कि अज्ञेय का पूरा नाम क्या है। तो अगर आप लोग टेंथ में हिंदी पढ़े होंगे तो आप लोगों को जो है पता होगा अज्ञेय जी का पूरा नाम है हीरानंद सचितानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ठीक है, अज्ञेय इनका क्या है? टाइटल है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि मालती के पति का नाम है, मालती के पति का नाम आपको क्या करना है? बताना है। तो दो का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे महेश्वर। इस चैप्टर में जो मालती है उसके पति का नाम क्या है? महेश्वर। यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि तार सप्तक के संपादक कौन हैं? तार सप्तक जो रचना है उसके संपादक कौन है? तो तीन का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे अज्ञेय। अज्ञेय यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है यहाँ पर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि रोज कहानी की नायिका कौन है? इसमें जो नायिका का रोल निभाई हैं वो कौन है? तो पाँच का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे मालती। मालती नाम की जो लड़की है वो इस कहानी की क्या है? नायिका है। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे आपके यहाँ पर जो है छः नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि अज्ञेय जी का जन्म कहाँ हुआ था? अज्ञेय जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो यहाँ पर आपका छः का जो बिल्कुल ही सही आंसर होगा वो आपका जो है डी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुसेया कुशीनगर उत्तर प्रदेश में इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है सात नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है अज्ञेय जी का जन्म कब हुआ था? तो सात का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। डैट मीन्स याद रखिएगा सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को अज्ञेय जी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके आठ नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है अज्ञेय जी का निधन कब हुआ था? तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखिएगा चार अप्रैल उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को अज्ञेय जी का निधन हो गया था, इनका मौत हो गया था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके नौ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है अज्ञेय जी का मूल निवास कहाँ था? मूल निवास स्थान इनका <clears throat> कहाँ था? तो यहाँ पर नौ का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, या आप यहाँ पर देखेंगे करतारपुर पंजाब, करतारपुर पंजाब में इनका क्या था, मूल निवास स्थान था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके दस नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि रोज शीर्षक कहानी का पूर्व नाम क्या था। मतलब जो अभी हम रोज के नाम से जिस कहानी को पढ़ रहे हैं उस कहानी का नाम पहले क्या था। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे गैंग्रीन। गैंग्रीन जो है पहले नाम था किसका, तो रोज कहानी का। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि किस पाठ में आया है। एक सेंटेंस है यहाँ पर आपको दिया गया, ये जो वाक्य है किस पाठ में आया है, वाक्य क्या है पढ़ेंगे। बोला जा रहा है कि दोपहर में उस सुने आंगन में पैर रखते ही मुझे ऐसा जान पड़ा मानो उस पर किसी शाम की छाया मंडरा रही है। तो ये जो वाक्य है किस कहानी से लिया गया है, किस पाठ से लिया गया है। तो ग्यारह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे रोज, रोज चैप्टर से ही यह लाइन लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पाठ में आया है, कौन चीज़ आया है। तीन बज गए, चार बज गए, ग्यारह बज गए, ये जो वाक्य है यह किस पाठ में आया है, मतलब किस पाठ से यह वाक्य लिया गया है। तो बारह का जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका बी होगा, याद रखेंगे रोज पाठ से ही यह क्वेश्चन जो है, यह जो लाइन है सेंटेंस है लिया गया है। नेक्स्ट तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि मालती का पति पेशे से क्या था, वो क्या कारोबार करते थे, कौन, मालती के जो पति थे वो। तो तेरह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे वो डॉक्टर थे, क्या थे, डॉक्टर थे। छः नंबर क्वेश्चन जो आपका चैप्टर है देख सकते हैं, एक खेल, एक लेख और एक पत्र, ये आपका चैप्टर है। चैप्टर क्या है, एक लेख और एक पत्र, और उसके जो रचनाकार हैं कौन है, भगत सिंह जी हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे। भगत सिंह के पिता और चाचा जो थे वो किसके सहयोगी थे। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे सुखदेव के। किनके, सुखदेव के आ, जो है वो क्या थे, सहयोगी थे। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एक लेख और एक पत्र शीर्षक पाठ के लेखक कौन हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। दो नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ए होगा, भगत सिंह। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता हो तो उसका आंसर आप लोग साथ साथ देने की कोशिश कीजिए, ताकि इससे आपका मोटिवेशन क्या होता है, बढ़ता है। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि भगत सिंह का जन्म कब हुआ था। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे 28 सितंबर 1907 ईस्वी को उनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन को। चार नंबर क्वेश्चन है कि भगत सिंह को फांसी की सज़ा कब मिली थी। तो चार का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे तेईस मार्च 1931 ईस्वी को भगत सिंह को फांसी की सज़ा जो है दे दी गई थी अंग्रेज़ों के द्वारा, आप लोग सभी जानते होंगे। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भगत सिंह का जन्म कहाँ हुआ था। भगत सिंह सिंह का जो है जन्म कहाँ हुआ था? तो पाँच का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे बंगा चक नंबर 105, यहाँ पर आप देख सकते हैं गुरेरा या गुरेरा ब्रांच लाई लायलपुर, गुरेरा ब्रांच लायलपुर यहाँ पुर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर हम लोग जो है छः नंबर क्वेश्चन, भगत यहाँ पर आपको बताना है कि पाकिस्तान भगत सिंह का पैतृक गांव कहाँ था। पैतृक गांव जो था भगत सिंह का वो पाकिस्तान के अंदर था, तो वो कहाँ पर था? तो छः का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खटक कर का कर खटक रकलाव पंजाब में, कहाँ तो खटक रकलाव पंजाब, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके सात नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि भगत सिंह के माता पिता का ना आ, क्या नाम है। भगत सिंह जी के माता पिता का नाम आपको बताना है, तो सात का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे विद्यावती एवं सरदार किशन सिंह, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भगत सिंह के पिता कितनी बार जेल गए। तो आठ का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका सी होगा, याद रखेंगे अनेक बार। कितनी बार? भगत सिंह के पिताजी जो थे वो अनेक बार क्या थे, जेल गए थे। नेक्स्ट देखेंगे आप नौ नंबर क्वेश्चन, भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई थी? पहली बार भगत सिंह कब गिरफ्तार हो गए थे? तो यहाँ पर आपका नौ का जो सही आंसर होगा वो आपका डी होगा, याद रखिए रखेंगे अक्टूबर 1926 ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके दस नंबर क्वेश्चन को, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान से देखिए। पूछा जा रहा है कि किसने कहा है जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों के भाग्य का जो है पूर्णतया भाग्य को पूर्णतया भूल भूला देना चाहिए। क्या बोला गया कि जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों के भाग्य को पूर्णतया क्या करना चाहिए, भूला देना चाहिए। यह जो है किसके द्वारा कहा गया था? तो यहाँ पर आपका दस का जो सही आंसर होगा वो आपका डी होगा, याद रखेंगे यहाँ पर आपका, हाँ दस का आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे भगत सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? भगत सिंह, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सुरक्षा कहाँ हो सकती है। इस चैप्टर के आधार पर आपको बताना है कि सुरक्षा कहाँ हो सकती है। तो ग्यारह का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे चुनौती को झेलने में ही क्या हो सकती है, सुरक्षा हो सकती है। यह किनका मानना था? भगत सिंह का मानना था। इस तरह से आपका सिक्स नंबर चैप्टर भी कंप्लीट होता है। सात नंबर चैप्टर जिसका नाम है ओ सदा नीरा, इस चैप्टर के जो लेखक हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जगदीश चंद्र माथुर। इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण objective question का हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर जो है आप लोग ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, ओ सदा ओ सदा नीरा शीर्षक का जो है संबंध किस विधा से है? तो एक का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। याद रखिएगा, ओ सदा नीरा जो शीर्षक है, जो पाठ है, वो एक क्या है, निबंध है। तो यहाँ पर आपका ए का जो सी ऑप्शन यहाँ है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि ओ सदा नीरा निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो यहाँ पर दो का आपका ए ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे जगदीश चंद्र माथुर जो है वो ओ सदा नीरा के निबंधकार हैं, मतलब इस चैप्टर के लेखक हैं। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कब हुआ था। तो तीन का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका बी होगा। That means याद रखेंगे 16 जुलाई 1917 ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जगदीश चंद्र माथुर का निधन कब हुआ था। तो चार का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर जो है आपका चार का जो सही आंसर होगा वो सी होगा। याद रखेंगे चौदह मई उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा, क्योंकि उनका निधन जो है यहाँ पर चौदह मई उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी को हुआ था। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे नेक्स्ट पाँच नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कहाँ हुआ था। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पाँच नंबर क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शाहजहाँपुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके छः नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला था। अभी तक जो है कौन सा पुरस्कार नहीं मिला था। तो छः का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है उन्हें नहीं मिला था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग सात नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आ, यहाँ पर आपको सिंपली बताना है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव, यहाँ पर आपको बताना है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू है, किस पाठ में आया है। यह जो आपका वाक्य है यह किस पाठ में आया है। तो सात का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही आपका सही होगा। याद रखेंगे ये जो सेंटेंस है वो किस पाठ से लिया गया है, वो सदा नीरा पाठ से लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि धांगर शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या है? धांगर जो शब्द है उसका अर्थ ओराव भाषा में क्या होता है? तो आठ का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे भाड़े का मजदूर, भाड़े का जो मजदूर होता है उसको क्या कहते हैं? धांगर कहते हैं। आगे बढ़ेंगे और नौ नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। पूछा जा रहा है कि चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी? चंपारण के बारे में आप सभी जानते होंगे, वहाँ पर गांधी जी के द्वारा जो है चंपारण आंदोलन चलाया गया था, तो इसके चमत्कार की जो कथा है किसने लिखी है? तो नौ का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे राजेंद्र प्रसाद। कौन? तो राजेंद्र प्रसाद यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके दस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि किस पाठ में आया है, क्या चीज़ आया है? तो यह वाक्य कौन सा वाक्य है, जैसा कि आप देख सकते हैं, आ, कैसी है चंपारण की यह भूमि, मानो स्मृति के हाथों अपनी बड़ी निधियों निधियों को सौंपने के लिए यहाँ पर सौंपने के लिए प्रस्तुत रहती हैं। तो यह जो वाक्य है किस पाठ से लिया गया है? तो दस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। याद रखिएगा ओ सदा नीरा। जैसे चंपारण शब्द का अगर चर्चा हो जाए तो आप याद रखिएगा ओ सदा नीरा से ही होगा वो। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वर्तमान शिक्षा पद्धति को तो मैं खौफनाक और है मानता हूँ, छोटे बच्चे के चरित्र को बुद्धि का विकास करने के बजाय यह पद्धति उन्हें बौना बनाती है, यह किसके विचार हैं, ऐसा किसने कहा है कि आज का जो शिक्षा पद्धति है उनको वो खौफनाक और है के दृष्टि से वो देखते हैं, उसको है मानते हैं। और शिक्षा का काम होता है विकास करना, लेकिन वो मानते हैं कि आज की शिक्षा प्रणाली जो है वो बच्चे को क्या बना रही है, बौना बना रही है। ठीक है, तो ये किनका मानना है, किनका कहना है, किनका विचार है। तो ग्यारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। याद रखिएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं अगले बारह नंबर क्वेश्चन को। बारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि मन कैसे ताल हैं, मन जो है कैसे ताल हैं। तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। याद रखेंगे गहरे और विशाल, गहरे और विशाल ताल है कौन चीज़, तो मन। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके तेरह नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि चौड़ कैसे ताल हैं। पहला है <clears throat> उथले, दूसरा है चौड़े, तीसरा ऑप्शन है गहरे, चौथा ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लबा लब। तो तेरह का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। आप याद रखेंगे कि चौड़ जो है वो उथले ताल हैं।
आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पर आपके चौदह नंबर क्वेश्चन को। चौदह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि वैशाली महोत्सव का प्रतिवर्ष आयोजन किसने प्रारंभ करवाया? तो वैशाली महोत्सव का प्रारंभ आपको बता दें कि जगदीश चंद्र माथुर जी के द्वारा करवाया गया था। तो जगदीश चंद्र माथुर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि शिक्षा का उद्देश्य यह होगा कि बच्चे ऐसे पुरुष और महिलाओं के संपर्क में आए जो सुसंस्कृत हो और चरित्र जिनका निष्फलुष हो। यह किसने कहा है? ऐसा किसका मानना है? ऐसा किसका कहना है? तो पंद्रह का यहाँ पर आपका जो है बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे महात्मा गांधी जी का ऐसा क्या है मानना है। इस तरह से आपका सात नंबर चैप्टर भी कंप्लीट होता है। आठ नंबर चैप्टर को देखेंगे। आठ नंबर चैप्टर जिसका नाम है यहाँ पर आप देख सकते हैं सिपाही की माँ, और इसके लेखक है मोहन राकेश। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है? सिपाही की माँ जो है निम्नांकित में से कौन है? तो एक का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे विष्णु यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। विष्णु जो है सिपाही की क्या थी? माँ थी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं, वे भाग नहीं सकते। जो फौजी जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है डॉट डॉट। उपयुक्त उदाहरण किस पाठ से लिया गया है यह आपको बताना। ये जो पंक्ति है किस पाठ से लिया गया है? तो यहाँ पर आपका जो है दो का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे सिपाही की माँ जो कहानी है इस चैप्टर से यह जो पंक्ति है लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ एकांकी के एकांकीकार का नाम बताएं। इसका नाम आपको क्या करना है, बताना है एकांकीकार का नाम। तो तीन का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे मोहन राकेश। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश का जन्म कब हुआ था। तो चार का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे आठ जनवरी 1925 ईस्वी को। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को बोला जा रहा है कि मोहन राकेश का निधन कब हुआ था। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे तीन दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं छः नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश का जन्म कहाँ हुआ था। तो छः का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जंगरी वाली जंगरी जनरी वाली गली अमृतसर पंजाब। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग सात नंबर क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था। मोहन राकेश के बचपन का नाम आपको बताना है। तो सात का जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे मदन मोहन गुगलानी। मदन मोहन गुगलानी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, मोहन राकेश रचित एकांकी के नाम बताएं। मोहन राकेश जी के द्वारा लिखे गए जितने भी एकांकी हैं उसका आपको नाम बताना है। तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। यहाँ पर आपका आठ का जो बी ऑप्शन है सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैर तले की जमीन, अंडे के छिलके और अन्य एकांकी, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है यहाँ आपके नौ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश रचित नाटक संग्रहों के नाम लिखें। नाटक, जितने भी नाटक संग्रह हैं इनका, उनका नाम आपको क्या करना है, लिखना है। तो नौ का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। या आप देखेंगे आषाढ़ का एक दिन, ये क्या है, नाटक संग्रह है। किनका, तो मोहन राकेश जी का। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके दस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन राकेश के कहानी संग्रहों के नाम लिखे। काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस टाइप के क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे। तो दस का जो आपका डी ऑप्शन है सही होगा, उपयुक्त सभी। That means आप याद रखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसान के खंडहर, खंडहर, नए बादल। इसके बाद है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फौलाद का आकाश, वारिस। इसके बाद आप देखेंगे जानवर और जानवर, एक और जिंदगी। ये सभी के सभी जो है क्या है, कहानी संग्रह है। किनका, तो मोहन राकेश जी का। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि सिपाही की माँ शीर्षक एकांकी किस संग्रह से ली गई है, किस संग्रह से ये सिपाही की माँ जो है वो ली गई है। तो ग्यारह का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे अंडे के छिलके और अन्य एकांकी, इस संग्रह से जो है सिपाही की माँ जो चैप्टर है वो लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पात्र का कथन है, किस पात्र का कथन है, क्या कथन है कि भैया मेरे लिए जो करे लाएंगे वे तारों और बंतों के करों से भी अच्छे होंगे ना। तो ये कौन कहती हैं, तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखेंगे मुन्नी। ये किसके द्वारा कहा जाता है, तो मुन्नी के द्वारा कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पाठ से उद्धृत हैं, कौन चीज़, तो ये जो सेंटेंस है, ये जो वाक्य है किस पाठ से लिया गया, पाठ्य क्या, वाक्य क्या है, वाक्य है कि यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। ये वाक्य किस पाठ से लिया गया है, तो तेरह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे सिपाही की माँ जो पाठ है उस पाठ से ही वह यह वाक्य लिया गया है कि वह भी हमारी तरह क्या है, गरीब आदमी है। नेक्स्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है, बोला जा रहा है कि किसने लिखा है, कौन सी लिखा है कि नहीं फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं, वे नहीं भाग सकते, जो फौज छोड़कर जाते हैं उसे गोली मार दी जाती है। ये जो लाइन है इसके लेखक कौन है? तो चौदह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, that means Mohan Rakesh. Mohan Rakesh यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। इस तरह से आपका जो चैप्टर नंबर आपका आठ है कंप्लीट होता है। और अब हम लोग देखेंगे चैप्टर नंबर नौ की तरफ बढ़ेंगे, बने रहिए और चैप्टर नंबर नौ के सभी महत्वपूर्ण objective question को सीख करके ही जाइए। काफ़ी महत्वपूर्ण जो है देखने वाले हम लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखेंगे चैप्टर नंबर नौ को, ध्यान से देखेंगे और सीखने समझने की कोशिश करेंगे, जल्दबाजी में नहीं रहेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, जल्दी जल्दी अपना वीडियो को भगा भगा करके देख लेते हैं, ऐसा नहीं करना है। देखिए आप जो है नौ नंबर चैप्टर नौ नंबर प्रगति और समाज, और इसके लेखक कौन है? यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नामवर सिंह। तो इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण objective question को देखने वाले हैं, तो लास्ट तक बने रहिएगा। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि प्रगति और समाज शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। तो एक का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नामवर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था। नामवर सिंह का जन्म आपको बताना है कि कब हुआ था। तो दो का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही होगा। याद रखेंगे 28 जुलाई 1927 ईस्वी को उनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट आप देखिए तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था। तो तीन का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे ये जो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जीअनपुर, जीअनपुर वाराणसी उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आपके चार नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि नामवर सिंह के माता पिता का नाम बताइए। इनके माता पिता का आपको नाम बताना है। तो चार का जो सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भागेश्वरी देवी एवं नागर सिंह, भागेश्वरी देवी एवं नागर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को बोला जा रहा है कि मानवर सिंह ने किस विषय पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। तो यहाँ पर आपका पाँच का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। That means यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पृथ्वीराज रासो की भाषा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके छः नंबर क्वेश्चन को। छः नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग पुस्तक किसने लिखी। ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया। तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे नामवर सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। इस तरह से आपका नौ नंबर चैप्टर भी कंप्लीट होता है। यहाँ पर आपका दस नंबर चैप्टर है जूठन, और इसके जो लेखक हैं उनका नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओम प्रकाश वाल्मीकि हैं।
फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि जूठन क्या है, जूठन जो है वो क्या है, मतलब कौन सी विधा है रचना की। तो एक का डी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, आत्मकथा। कौन सी चीज़ है ये? आत्मकथा है। नेक्स्ट देखेंगे आप दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि जूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है। सिंपल से क्वेश्चन है, आप लोग भी इसका आंसर दे सकते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही होगा, ओम प्रकाश वाल्मीकि। और जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से पता हो तो उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जो है कमेंट में मेरे साथ साथ देते चलिएगा। यहाँ पर आपका <clears throat> तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कब हुआ था? तो इसका यहाँ पर आपका जो है बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे 30 जून 1950 ईस्वी को। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कहाँ हुआ था? तो चार का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका सी होगा। That means यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बरला मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में उनका जन्म हुआ था। किनका? बाल ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है पाँच नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि को कौन-कौन सम्मान प्राप्त हुआ, कौन-कौन सा सम्मान जो है उनको मिल चुका है। तो पाँच का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, डैट मीन्स उपयुक्त सभी। फर्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार उन्नीस सौ तिरानवे उनको मिला हुआ था। इसके आप देख सकते हैं कि परिवेश सम्मान उन्नीस सौ पंचानवे उनको मिला हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जय श्री सम्मान उन्नीस सौ छियानवे भी उनको मिला। नेक्स्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कथाक्रम सम्मान 2000 ईस्वी में उनको क्या हुआ था, मिला था। तो ये सभी के सभी सम्मान जो हैं उनको मिल चुका है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके छः नंबर क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि के कहानी संग्रह का नाम बताएं। इसके कहानी संग्रह का नाम बताना है। तो छः का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन जो है सही होगा, उपयुक्त सभी। That means यहाँ पर आप देखेंगे जूठन जो है वो भी उनका कहानी है, सलाम, घुसपैठिए, ये सभी उनका है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है सात नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। सात नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि के कविता संग्रह का नाम बताएं। इनके कविता संग्रह का नाम बताना है आपको। तो यहाँ पर सात का जो डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, उपयुक्त सभी। डैट मीन्स यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सदियों का संताप, ये भी उनका है। बी ऑप्शन है बस बहुत हो चुका, ये भी उनका ही है। नेक्स्ट ऑप्शन है अब और नहीं, ये सभी के सभी जो कविता संग्रह हैं वो ओम प्रकाश वाल्मीकि का ही है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही होगा, उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पर आठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किसने लिखा है कितने क्रूर समाज में रहे हैं हम, जहाँ श्रम का कोई मोल ही नहीं बल्कि निर्धनता को बरकरार रखने का षड्यंत्र ही था यह सब। तो यह जो लाइन है किसके द्वारा लिखा गया है? तो आठ का जो यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे ओम प्रकाश वाल्मीकि यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट नौ नंबर क्वेश्चन को। नौ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि जूठन आत्मकथा में स्कूल के प्रधानाध्यापक का नाम था। जूठन जो आत्मकथा है उसमें स्कूल के प्रधानाध्यापक का नाम क्या था? तो नौ का यहाँ पर जो आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे कलीराम। क्या था? तो कलीराम यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके दस नंबर क्वेश्चन को। दस नंबर क्वेश्चन है कि जूठन किस चेतना की रचना है? तो दस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ दलित चेतना, दलित चेतना यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा, क्योंकि दलित से ही संबंधित इसमें रचना है, उसके प्रॉब्लम को ही दिखाया गया है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि सलाम कहानी संग्रह के कहानीकार हैं। सलाम कहानी संग्रह जो है इसके कहानीकार का आपको नाम बताना है। तो ग्यारह का ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे ओम प्रकाश वाल्मीकि। इस तरह से आपका जो है चैप्टर नंबर दस कंप्लीट होता है। और चलिए अब हम लोग जो है चैप्टर नंबर ग्यारह को देखते हैं। ग्यारह नंबर जो आपका यहाँ पर चैप्टर है देख सकते हैं, हंसते हुए मेरा अकेलापन, और इसके लेखक कौन है? तो मलयज। ठीक है, नंबर जो क्वेश्चन है पूछा जा रहा है कि मलयज की रचना नहीं है। मलयज जी की रचना निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? तो एक का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो जो है यहाँ पर मलयज की रचना कौन नहीं है। देखिए क्वेश्चन आप जितना ध्यान से पढ़ते हैं उतना ही आपको आ, अच्छा होगा, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि मलयज की रचना नहीं है, कौन सा जो है मलयज जी का रचना नहीं है। तो यहाँ पर एक का जो डी ऑप्शन है सही होगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सभी के सभी। पहला आपका ऑप्शन क्या है, नौ आने वाला कल, दूसरा क्या है सदियों का संताप, तीसरा क्या है आ, बकलम खुद। तो ये सभी के सभी रचना जो है वो मलयज जी का है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि रचना कौन रचना नहीं है, तो ये इनमें से कोई भी वो जो है उनका ऐसा नहीं कि नहीं है, तो उपयुक्त इनमें से कोई नहीं आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछ, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक हैं। तो यहाँ पर दो का जो आपका बी ऑप्शन है सही होगा मलयज। आगे बढ़ेंगे तीन नंबर क्वेश्चन को देखिए, हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विधा यानी कि लेखन प्रकार की रचना है, किस लेखन प्रकार की यह रचना है। तो तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा, याद रखिएगा डायरी साहित्य है ये, यह एक डायरी है। आठवां क्लास में आप लोग पढ़े होंगे दीदी की डायरी, तो उसी तरह से ये भी क्या है, एक डायरी है। नेक्स्ट देखेंगे आप लोग चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मलयज का मूल नाम बताएं, मलयज का मूल नाम क्या है। तो चार का जो यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे भरत जी श्रीवास्तव, भरत जी श्रीवास्तव आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आपके पाँच नंबर क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि मलयज का जन्म कहाँ हुआ था। तो पाँच का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे मुंबई आजमगढ़ उत्तर प्रदेश, मुंबई नहीं सॉरी मऊई है, महुई, महुई गांव का नाम है, महुई आजमगढ़ उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग छः नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मलयज की कृतियों के नाम बताएं। तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका डी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे उपयुक्त सभी जितनी भी कृतियाँ हैं ऊपर, जैसा कि यहाँ पर आप ए नंबर में देख सकते हैं जख्म पर धूल अपने होने को आ, जो है प्रकाशित करता हुआ। बी ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कविता से साक्षात्कार, संवाद और एकालाप, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रामचंद्र शुक्ल, ये सभी उनका ही है। हंसते हुए मेरा अकेलापन, ये सभी का सभी जो है वो मलयज जी का ही है। तो उपयुक्त सभी मतलब डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही क्या होगा, सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे आपके सात नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। सात नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि किसने लिखा है, कौन चीज़, तो ये जो पंक्ति है वो पंक्ति क्या है, एक कलाकार के लिए यह निहायत जरूरी है कि उसमें आग हो और वह खुद ठंडा हो। तो सात का यहाँ पर आपका जो है ए ऑप्शन सही होगा। ये पंक्ति किसके द्वारा लिखा गया है, मलयज जी के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस पाठ में आया है, ये जो पंक्ति है दो पंक्ति किस पाठ में आया है। पंक्ति क्या है, आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं, यथार्थ को रचता भी है। तो यह पाठ किस पाठ से लिया गया है, तो आठ का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, हंसते हुए मेरा अकेलापन। इस तरह से आपका चैप्टर नंबर ग्यारह भी कंप्लीट होता है। जो चैप्टर नंबर बारह है जिसका नाम है तिरछ और इसके लेखक है उदय प्रकाश। चलिए देखते हैं फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बोला जा रहा है अरेबा परेबा उदय प्रकाश की कैसी कृति है। तो एक का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे यह कहानी संग्रह है, मतलब अरेबा परेबा एक बुक है जिसमें बहुत सारा क्या है कहानी है और ये किसके द्वारा लिखा गया है, उदय प्रकाश जी के द्वारा लिखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर जो है दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तिरिछ शीर्षक कहानी के कहानीकार का नाम बताएं। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग भी इसका आंसर करेंगे कमेंट में। तो दो का ए ऑप्शन आपका सही होगा, उदय प्रकाश। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है तीन नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है, उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था? उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था? तो तीन का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे एक जनवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चार नंबर क्वेश्चन। चार नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है उदय प्रकाश का जन्म स्थान कहाँ है? जन्म स्थान कहाँ है? तो चार का जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means यहाँ पर आप देख सकते हैं सीतापुर, अनूपपुर, मध्य प्रदेश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलेंगे देखेंगे नेक्स्ट आपके पाँच नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हल्का बड़ा कर लेते हैं, समझेंगे क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि उदय प्रकाश के माता पिता का क्या नाम है? माता पिता का क्या नाम है? तो पाँच का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी हो जाएगा। उदय यहाँ पर आपका पाँच का डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे गंगा देवी एवं प्रेम कुमार सिंह यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन। बोला जा रहा है कि मोहन राकेश की कृतियाँ कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर छः का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि घास वाली, मान सरोवर, इसके बाद देख सकते हैं कि पूस की रात और कफन, ये सभी जो आपकी जितने भी कृतियाँ हैं वो मोहन राकेश जी की कृतियाँ नहीं हैं। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके सात नंबर क्वेश्चन को। सात नंबर क्वेश्चन है कि उदय प्रकाश के कविता संग्रह का नाम बताएं। उदय प्रकाश जी के कविता संग्रह कौन-कौन से हैं? तो सात का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट का नाम क्या है, सुनो कारीगर। सेकंड क्या है, अक, आ, अबूतर कबूतर। थर्ड क्या है, रात में, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हारमोनियम। ये तीनों के तीनों कविता संग्रह जो है वो उदय प्रकाश का है, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके आठ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि तिरिछ कहानी कैसी है। तिरिछ कहानी कैसी है? तो आठ का सी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे जादुई यथार्थ है। जादुई यथार्थ मतलब जादू से संबंधित इसमें बात किया गया होगा। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर जो है नौ नंबर क्वेश्चन। नौ नंबर क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। पूछा जा रहा है कि किस पार्ट से आया है, कौन चीज़। तो ये जो दो लाइन यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये दोनों लाइन किस पार्ट से आया है। तो चलिए पहले लाइन को पढ़िए। लाइन क्या है, अगर तिरिछ को देखो तो उससे कभी आंख मत मिलाओ, आंख मिलाते ही वह आदमी की गंध पहचान लेता है और फिर पीछे लग जाता है। फिर तो आदमी चाहे पूरी पृथ्वी का चक्कर लगा ले, तिरिछ पीछे पीछे आता है। तो ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस किस पार्ट से लिया गया है?
तो नौ का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही होगा, तिरिच। जैसा कि आप लाइन में ही देख सकते हैं जो लिखा गया है तिरिच, तो यहाँ से कन्फर्म हो जाता है कि ये तिरिच पाठ का क्या है, लाइन है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित आलोचना निम्नलिखित आलोचना पुस्तक में से कौन सी पुस्तक मोहन राकेश में राकेश ने लिखी है? कहाँ कौन सी जो पुस्तक है वो मोहन राकेश जी के द्वारा जो है लिखा गया है। तो दस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे ईश्वर की आँख। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि कौन सी पुस्तक उदय प्रकाश ने जो है अनुदित नहीं की है, मतलब उनके द्वारा जो है अनुदित नहीं किया गया है। तो ग्यारह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि कलाकार यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। इस तरह से आपका जो है चैप्टर नंबर बारह कंप्लीट होता है कि तेरह नंबर चैप्टर आपके सामने आ चुका आ चुका है। चैप्टर क्या है? शिक्षा। शिक्षा चैप्टर है। लेखक कौन है? जे कृष्ण मूर्ति। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखेंगे इसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि जे कृष्ण मूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? जे कृष्ण मूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? तो एक का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, शिक्षा आप सभी जानते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन आपका है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि शिक्षा शीर्षक निबंध किसने लिखा है? शिक्षा शीर्षक निबंध जो है वो किनके द्वारा लिखा गया है? तो दो का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, जे कृष्ण मूर्ति। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके देख सकते हैं तेरह नंबर जो तीन नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है जे कृष्ण मूर्ति का जन्म कब हुआ था? तो यहाँ पर तीन का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। याद रखेंगे बारह मई अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को जे कृष्ण मूर्ति जी का जन्म हुआ था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर जो है चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जे कृष्ण मूर्ति का निधन कब हुआ था? जे कृष्ण मूर्ति का निधन जो है कब हुआ था? तो चार का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका जो है सी ऑप्शन से होगा। याद रखेंगे सत्रह फरवरी उन्नीस सौ छियासी आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे आपके पाँच नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि जे कृष्ण मूर्ति का जन्म स्थान कहाँ है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो पाँच का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मदनपल्ली चित्तूर आंध्र प्रदेश, मदनपल्ली चित्तूर आंध्र प्रदेश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर जो है, हाँ छः नंबर क्वेश्चन को देखिए, बोला जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति के माता पिता का क्या नाम है? तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। क्या होगा? ए डैट मीन्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संजीवमा एवं नारायणा जिद्दू यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है सात नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है। तो देखिए जे का ही आपको फुल फॉर्म जो है आपको केवल बताना है, बाकी तो यहाँ पर आपका जो है कृष्णमूर्ति तो पूरा ही है। तो सात का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, याद रखेंगे जिद्द कृष्णमूर्ति, क्योंकि यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि इनके पिताजी का क्या नाम है, नारायणा जिद्दू, ठीक है, नारायणा जिद्दू नाम है इनके पिताजी का, तो ये जिद्दू लगाए हुए हैं शुरू में, ठीक है। तो जैसे क्या है जिद्दू है तो यहाँ पर जिद्दू कृष्णमूर्ति आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आपके आठ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति के किन विषयों पर, जे कृष्णमूर्ति ने होगा, यहाँ पर क्या होगा ने, जे कृष्णमूर्ति ने किन विषयों पर लेखन कार्य किया है, मतलब वो जे कृष्णमूर्ति जो थे वो किन किन विषयों पर लिखे हैं। तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, याद रखेंगे ये तीनों विषय पर। जैसे अध्या यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अध्यात्म हो या फिर शिक्षा हो या फिर दर्शन हो, सभी पर इन्होंने लिखा है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर नौ नंबर क्वेश्चन को बोला जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति क्या करते थे। तो नौ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, या that means बोलते थे। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग आपके दस नंबर क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि किस पार्ट में आया है, किस पार्ट में आया है, ये जो सेंटेंस है ये किस पार्ट से आया है, मतलब किस पार्ट से लिया गया है। सेंटेंस क्या है पढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बचपन से ही आपका ऐसे वातावरण में रहना अत्यंत आवश्यक है जो स्वतंत्र पूर्ण हो, स्वतंत्र पूर्ण हो। तो यहाँ पर दस का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा। दैट मीन्स याद रखिएगा शिक्षा पाठ से यह जो सेंटेंस है, वाक्य है, यह लिया गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति क्या थे। तो ग्यारह का जो सी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे वो विश्व शिक्षक थे। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे हम लोग बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जे कृष्णमूर्ति की पुस्तकों के नाम बताइए, उनके पुस्तकों का नाम बताना है आपको। तो यहाँ पर आपका बारह का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, दैट मीन्स उपयुक्त सभी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं the first and last freedom, ये भी उनका ही पुस्तक है। दूसरा पुस्तक है द ओनली रिवॉल्यूशन, ये भी उनका ही पुस्तक है। और तीसरा जो पुस्तक है कृष्णमूर्ति नोटबुक, ये सभी उन्हीं का है। तो उपयुक्त सभी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से आज आपका जो है ये तेरह मतलब जो आपका पद गद पार्ट वाला है, ये सभी आपका क्या हो गया, वो कंप्लीट होता है। अब पद पार्ट वाले हम लोग क्या करेंगे, अगले आ, क्लास में क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। इस तरह से आपका तेरह नंबर चैप्टर तक कंप्लीट होता है। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए, और अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा, तो मोबाइल ऐप जो लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और उस पर सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। उतना अगर आप तैयारी कर लेते हैं तो आपको बहुत बहुत अधिक वहाँ पर आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। और ग्रुप के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए। तो ग्रुप देखिए, व्हाट्सएप ग्रुप हम नहीं चलाते हैं क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप को लोग कचरा बना देते हैं, कचरा आप सभी जानते होंगे, कुछ से कुछ जो मन सो वहाँ पर क्या करने लगते हैं, भेजने लगते हैं। तो ये अच्छी बातें नहीं है, इसीलिए हमने टेलीग्राम चैनल बनाया आप लोगों के लिए, टेलीग्राम, ठीक है। तो आप लोग जो है टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिए। टेलीग्राम पर आप लोग सर्च कीजिएगा LGR Study, तो LGR Study सर्च कीजिएगा टेलीग्राम पे, तो वहाँ पर हम वहाँ पर जो है आपको मिल जाएंगे। तो वहाँ से आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उस पर जितना भी व्हाट्सएप पर आप काम करते हैं सारा का सारा काम आपका टेलीग्राम पे हो जाएगा। तो टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते।